के टॉप टेन चुनना बड़ा मुश्किल था। पहला एक काम करा है, वो जो की थीम्स की सुबह से चर्चा हो रही है, हर एक्सपर्ट मेंशन कर रहा है, उनसे कुछ सिंबॉलिक stocks हाईलाइट कर देता हूं। कोई लार्सन एंड टूब्रो इंफ्रा से, बैंक्स में, सरकारी बैंक्स में कोई एसबीआई, कोई डिफेंस, कोई रेलवेज, ये सब की थीम्स होंगी जो आज रडार पर रखेंगे उस एग्जिट पोल के वर्डिक्ट के चलते। दूसरी प्लेट रखता हूं ऑटो सेल्स के नंबर्स जो सैटरडे ऑनवर्ड्स आना शुरू हो गए। मोटा मोटी नंबर्स कह रहे हैं अप्रैल के बाद से मई के महीने में थोड़ा सा ठंडापन है। पैसेंजर व्हीकल्स ठंडी पड़ी, टू व्हीलर्स ठंडे पड़े, पर सीवीज और ट्रैक्टर्स इंप्रूव हो रहे हैं। ये की अंडरलाइनिंग थीम है, ध्यान रखिएगा। उसके बाद कुछ मंथ के अपडेट्स और भी आए, ना सिर्फ ऑटो सेल्स के बल्कि किसी एनएमडीसी, किसी कोल इंडिया के। कोल इंडिया की प्रोडक्शन साढ़े सात परसेंट बढ़ा, एनएमडीसी का प्रोडक्शन साल दर साल गिरा है, पर मानस ने भी हाईलाइट करा है, स्टॉक में दम नजर आता है। MOIL back to back second month है जब तगड़ा प्राइस इंक्रीज फिर से ले लिया है जून महीने के लिए, 30 से 35 परसेंट तक दाम बढ़ा दिए गए मैंगनीज ओर के। अदानी पोर्ट ने एक concession agreement Tanzania port authority के साथ साइन करा है और वैसे भी आज यूफोरिक मूड्स में ये ग्रुप के स्टॉक शायद वापस रडार पे रहे। केनरा बैंक आज दीवान साहब की प्रेफर्ड पिक भी थी, खबर भी है, साढ़े चौदह परसेंट स्टेक डाइल्यूट करने की तैयारी कैनरा एचएसबीसी लाइफ इंश्योरेंस में आईपीओ के जरिए। मॉसचिप सेमीकंडक्टर्स या मॉसचिप टेक्नोलॉजीज नाम हो गया है। सीडैक पुणे से इस कंपनी को 500 करोड़ रुपए प्लस का एक कॉन्ट्रैक्ट मिला है। अशोका बिल्डकॉन एल वन यानी कि लोएस्ट बिडर घोषित हुआ है 2150 करोड़ रुपए के आसपास के प्रोजेक्ट्स के लिए। आलूवालिया कॉन्ट्रैक्ट्स को इंडियन ज्वेलरी पार्क मुंबई से 2100 करोड़ रुपए से ज्यादा का कॉन्ट्रैक्ट मिला है, ऑर्डर बैक करा है। और साथ साथ पूर्वांकरा मुंबई के करीब यानी कि थाने में साढ़े बारह, साढ़े बारह नहीं, पौने तेरह एकड़ जमीन एक्वायर करी है। इसीलिए ये स्टॉक भी आज खबरों के चलते फोकस में रहेगा।
शुक्रिया आशीष इस पूरी चर्चा के लिए और सारे stocks इन एक्शंस स्क्रीन पर रखने के लिए विद प्राइस एक्शन। अब चलते हैं अनुज के पास। अनुज, ऐतिहासिक ओपनिंग हाँ। है ना, और जिसे कहते हैं बिग मैक्रो इवेंट है ना, ऑलमोस्ट लेवल्स, मतलब इंडेक्स पे अप्रोच क्या रहेगी।
बिग मैक्रो इवेंट।
और एक और चीज़, मान लीजिए मैं इंडेक्स को चेस करने में कैपेबल नहीं हूँ, तो किन सेट ऑफ stocks पे फोकस करें जिनमें आपकी सिचुएशन एटलीस्ट अगर आप पोजीशन लेके बैठ जाएं इस स्विंग में भी तो विन विन रहे।
बिल्कुल वीरू, देखिए अच्छा आज बैंकेक्स की एक्सपायरी भी है, ये एक और रीज़न है कि मुझे लग रहा है कि आज शायद थोड़ा सा बैंक निफ्टी में बहुत ज़्यादा स्कोप हो कंपेयर टू निफ्टी। हालांकि निफ्टी में शॉर्टिंग ज़्यादा जैसा आप एक्सप्लेन भी कर रहे थे, लेकिन बैंक निफ्टी 50,000 क्रॉस के ऊपर खुल रहा है, जो हमारा टारगेट रहा है पचास नौ सौ, और two three four five six से बहुत ज़्यादा दूर नहीं है।
पचपन नौ सौ, पचास नौ सौ,
मेरे ख्याल से शायद market कल की वेट करना चाहता है उसको हिट करने के लिए। देखिए वीरू, इतने बड़े गैप अप पे आप चेज नहीं कर सकते, आप मतलब कर ही नहीं सकते इतने बड़े गैप अप पे चेज। और ये बात मैं हमेशा लोगों को बोलता हूँ कि ठीक है, कोई दिक्कत नहीं है, लेकिन, लेकिन अगर आप कंपल्सिव ट्रेडर हैं, जहाँ पर हल्का सा भी कंसोलिडेशन या डिप मिले वहाँ पर कोशिश करें बाय करने की। और एक चीज़ होती है, आज के दिन ना गिफ्ट निफ्टी का जो लो है ना वो आपका स्टॉप लॉस हो जाएगा फॉर एग्जांपल, ठीक है, तो उस हिसाब से एक अप्रोच ले सकते हैं। बैंक निफ्टी में भी चेज कर सकते हैं। अगर प्रॉफिट टेकिंग आए और अगर market गैप के बाद नीचे आए तो जहाँ पर वो ख़त्म हो और जहाँ पर उसके बाद पहला ग्रीन बार बने वहाँ लेने की कोशिश। देखिए मेरे को लग रहा है कि एक बार गैप अप के बाद थोड़ी प्रॉफिट बुकिंग पॉसिबल है market में, ठीक है, लेकिन ये मैक्रो ट्रिगर है तो इसके लिए सेकंड राउंड ऑफ बाइंग भी आएगी इंट्राडे में, उसमें पार्टिसिपेट करने की कोशिश करिए अगर आप डे ट्रेडर हैं तो।
क्योंकि बाजार कल को भी तो प्ले करने की कोशिश
एग्जैक्टली, कल के लिए तो बाजार प्ले करेगा। तो एक चीज़ मैं और जोड़ देता हूँ, तेईस पाँच सौ से लेकर चौबीस हज़ार के बीच में आज या कल में market एक बार के लिए, एक बार के लिए नियर टर्म पीक बनाएगा, एक बार के लिए सलामी देगा market उसको, जब तेईस पाँच सौ चौबीस कहाँ भी एक बार के लिए, उसके बाद market थोड़ा करेक्ट होगा, वो करेक्शन फेज होगी ना, वो पोर्टफोलियो बिल्डिंग की फेज होगी आपके लिए। पोर्टफोलियो पर फोकस करिए अगले कुछ टाइम के लिए, ट्रेडिंग को भले ही भूलना चाहें तो भूल भी जाएं तो कोई दिक्कत नहीं है।
जी हाँ, तो ये है आज के।